नमस्कार, राज्य शिक्षा शोध एवं प्रशिक्षण परिषद Bihar Patna में आपका स्वागत है। कैसे हैं प्यारे बच्चों? आशा करती हूँ स्वस्थ और अच्छे होंगे। आप सभी मुझे मुस्कुराते हुए नजर आ रहे हैं। तो बच्चों, आज आपकी जो ये मुस्कान है ना, ये और खिलने वाली है। पता है क्यों? क्योंकि आज आपका फेवरेट टॉपिक लेकर आपकी मैम आई है। क्या? अब आप खुद सोचिए, आज मैम क्या पढ़ाने वाली है। उससे पहले कुछ इम्पोर्टेंट बातें। तो बच्चों, पढ़ाई तो होती रहती है, लेकिन पढ़ाई से भी ज़रूरी आपके लिए, आपके अनुसार कुछ और चीज़ें भी होती हैं। वो क्या है? घूमना और ख़ास करके छुट्टी के दिन पिकनिक पे जाना। तो बच्चों, पिकनिक पे जाना आपको कैसा लगता है? अच्छा लगता है ना? मुझे भी बहुत अच्छा लगता है। मैं भी जब फ्री होती हूँ ना तो पिकनिक पे ज़रूर जाती हूँ। तो बच्चों, पिकनिक पे जब हम जाते हैं तो कभी-कभी ऐसा भी होता है कि जाते वक्त अगर हमें कुछ व्हीकल या ट्रांसपोर्टेशन नहीं मिलता है तो हम किसी के साथ भी बैठकर चले जाते हैं। तो क्या ये सही बात है? नहीं ना? हम्म, तो बच्चों, हमेशा हमें क्या करना चाहिए? अपने दिमाग से काम लेना चाहिए, दिमाग को खुला रखना चाहिए, सोच समझ कर कोई भी कार्य करना चाहिए। जैसे अगर आपसे कोई कहता है कि आप स्कूल से लौट रहे हैं, बहुत गर्मी है, अकेले घर जा रहे हैं, तो अगर आपको कोई कहता है कि चलो मैं तुम्हें घर पहुंचा देता हूं, तो क्या आप उनके साथ बैठ के चल जाएंगे? नहीं ना। चाहे क्यों ना वो कार में हो, बस में हो या मोटर बाइक में हो, तो क्या हमें बैठकर जाना चाहिए? नहीं जाना चाहिए। और अगर मान लीजिए कोई आपको कहता है कि तुम बहुत थक गए हो, चलो मैं तुम्हें टॉफ़ी देता हूँ, टॉफ़ी खरीद कर दूंगा, चलो मेरे साथ, तो क्या आप चले जाएंगे? नहीं जाएंगे ना, बिल्कुल, क्योंकि हमें किसी भी स्ट्रेंजर पे, अजनबी पे भरोसा नहीं करना चाहिए, है ना बच्चों? आपको पता है आज का जो लेसन है ना, उसमें जो रवि है, जो कैरेक्टर है, मेन लीड कैरेक्टर रवि, वो भी आप ही लोग की तरह बहुत ही क्लेवर और बुद्धिमान है। वो भी किसी पर आसानी से विश्वास नहीं करता है। तो एक्साइटेड है इस स्टोरी को पढ़ने के लिए? तो आइए स्टार्ट करते हैं हमारा आज का story going to a picnic. Going to a picnic में आप देख रहे हैं बच्चों कि यहाँ बच्चे पिकनिक में आके कितना खुश हैं, है ना? तो जब हम भी पिकनिक में जाते हैं तो ऐसे ही खुश होते हैं, होते हैं ना? तो आइए स्टोरी को स्टार्ट करते हैं। स्टोरी यानी कि कहानी।
Ravi is going for a picnic with his friends. They wait for Ramu Chacha to come and pick them up. आप देख रहे हैं बच्चों कि यहाँ रवि जो है वो अपने दोस्तों के साथ पिकनिक पे जा रहा है और वो वेट कर रहा है किसका? रामू चाचा का, कि वो आएंगे और आ करके इन्हें अपने साथ पिकनिक पे ले जाएंगे। तो ये बच्चे खड़े होकर किसका वेट कर रहे हैं? ये रामू चाचा का वेट कर रहे हैं, है ना बच्चों? तो आगे देखते हैं क्या होता है। A bus comes along. The driver says, come with me. They say, no, thank you. फिर अचानक से एक बस आती है और उसका जो ड्राइवर था ना, वो उन बच्चों को कहता है कम विथ मी, यानी मेरे साथ आओ, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। तो वो बच्चे क्या कहते हैं? They say no thank you, यानी कि नहीं, धन्यवाद, हमें आपके साथ नहीं आना है। तो देखा आपने कि रवि कितना समझदार है, वो इस बस ड्राइवर के साथ, एक स्ट्रेंजर के साथ वो बस पे नहीं जाता है अपने दोस्तों के साथ, है ना बच्चों? तो आगे देखते हैं उन्हें लिफ्ट देने के लिए और कौन-कौन आते हैं। आइए आगे बढ़ते हैं। Then a car comes along. The driver says come with me. They say no thank you. अब फिर क्या होता है, जैसे ही वो बस जाता है तो एक कार आता है। तो कार का जो ड्राइवर था वो भी उन बच्चों को कहता है कम विथ मी, यानी आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। तो वो बच्चे कहते हैं नो थैंक यू, यानी वो बच्चे उन कार ड्राइवर को भी कहते हैं कि नहीं, हमें ज़रूरत नहीं है, धन्यवाद। तो वो बच्चे जो रहते हैं वो कार में भी बैठने को राजी नहीं होते हैं। क्यों नहीं बैठते हैं वो? कार में तो बैठकर वो पिकनिक तक जा सकते थे ना, वो इसीलिए नहीं बैठते हैं क्योंकि वो कार ड्राइवर जो था वो उनके लिए स्ट्रेंजर था, अजनबी था, है ना बच्चों? और हमें अजनबी के साथ नहीं जाना चाहिए, तो इसीलिए वो कार में भी बैठने से इनकार कर देते हैं। आगे देखते हैं फिर कौन आता है। अब कौन आया? Then a motor bike comes along. The driver says come with me. They say no thank you. अब ये मोटर बाइक आता है और उसका ड्राइवर कहता है कि आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें छोड़ दूंगा। तो बच्चे उस मोटर बाइक वाले को कहते हैं नो थैंक यू, यानी कि नहीं, हमें ज़रूरत नहीं है, धन्यवाद। और वो लोग मोटर बाइक वाले को भी नो कह देते हैं और मोटर बाइक वाला भी वहाँ से चला जाता है। तो अभी तक बच्चों ने किने किने नो कहा? बस को, कार को और मोटर बाइक को, इन तीनों को बच्चों ने नो कह दिया और वो जहाँ खड़े थे वहीं खड़े होकर रामू चाचा का वेट कर रहे थे। अब आगे देखते हैं क्या होता है।
Then a jeep comes along. The driver says come with me. They say no thank you. अब फिर क्या होता है, एक जीप आता है और उसका जो ड्राइवर रहता है वो भी वही बातें उन बच्चों को कहता है, कहता है कम विथ मी, आओ मेरे साथ। तो वो बच्चे क्या कहते हैं, बच्चे भी वही जवाब देते हैं, नो थैंक यू, यानी नहीं, हमें ज़रूरत नहीं है, धन्यवाद। तो आपने देखा कि इतना बड़ा जीप देखकर भी बच्चे जीप में नहीं बैठते हैं, जबकि अगर वो चाहते तो जीप में आराम से बैठ जाते और वो अपने पिकनिक स्पॉट पे चले भी जाते। लेकिन चूँकि वो जीप ड्राइवर भी जो था वो क्या था, स्ट्रेंजर था, इसी कारण से बच्चों ने उन्हें भी नो कह दिया और थैंक यू बोलकर वहीं अपने जगह पर खड़े रहे। तो नो सुनकर जीप ड्राइवर भी वहाँ से चला गया। अब देखते हैं अब कौन आता है। अब आता है ट्रक, यानी a man with a truck comes, he say come with me, they say no thank you. अब ये ट्रक ड्राइवर भी उन बच्चों को देखकर कि अकेले खड़ा है, कहता है कम विथ मी, आओ मेरे साथ, मैं तुम्हें अपने ट्रक से छोड़ दूंगा पिकनिक तक। लेकिन वो बच्चे भी ट्रक ड्राइवर को क्या कहते हैं, नो थैंक यू, यानी बच्चे ट्रक में भी चढ़ने को राजी नहीं होते हैं और वो अपने जगह पर खड़े होकर रामू चाचा का ही इंतज़ार करते रहते हैं कि जाएंगे तो रामू चाचा के साथ ही जाएंगे। तो आपने देखा बच्चों कि बच्चों ने कितनी बुद्धिमानी से काम लिया, जबकि वो छोटे बच्चे थे फिर भी उन्होंने स्ट्रेंजर को देखकर, अजनबी को देख करके उनके साथ जाने से इनकार कर दिया। बिल्कुल सही किया ना। तो आपने देखा कि बच्चों ने किन्हें किन्हें इनकार किया, बस को, कार को, मोटर बाइक को, जीप को और ट्रक को। इन पांचों व्हीकल को जो बच्चों थे, बच्चे थे, उन्होंने उस पर बैठने से इनकार कर दिया। तो बच्चों, आपने अभी तक कहानी में कौन-कौन से व्हीकल्स के नाम पढ़े? हमने बस पढ़ा, कार पढ़ा, मोटर बाइक पढ़ा, ट्रक पढ़ा, जीप पढ़ा, है ना। तो इन्हें मैं इसीलिए दोहरा रही हूँ कि आगे के आपके टेक्स्ट बुक के एक्सरसाइजेज में इन बातों से रिलेटेड क्वेश्चन आपके सामने आएंगे, तो इसीलिए ध्यान से इस कहानी को याद रखिएगा कि कौन-कौन से व्हीकल्स को बच्चों ने नो कहा। तो जब उन्होंने इन पांचों व्हीकल को नो कह दिया तो आखिर फिर वो जाएंगे कैसे? आइए आगे की स्टोरी में देखते हैं क्या होता है। Finally Ramu Chacha comes along with his cycle van. Tring tring. फिर क्या होता है, फाइनली रामू चाचा जो रहते हैं, अंत में रामू चाचा अपने साइकिल वैन, यानी साइकिल में जो बच्चों को बैठाकर स्कूल ले जाते हैं ना, जिसे हम साइकिल वाला ठेला भी कहते हैं, वो आता है और ट्रिंग ट्रिंग बेल बजाते बजाते रामू चाचा उन बच्चों के सामने आकर खड़े हो जाते हैं और सभी बच्चे उन्हें देख करके खुश हो जाते हैं कि आखिरकार रामू चाचा उन्हें लेने आ ही गए हैं। आप देख रहे हैं रामू चाचा कैसे अपने साइकिल वैन पर खुश होकर आ रहे हैं बच्चों लोग को लेने के लिए, और बच्चों के चेहरे पर कितनी खुशी आ गई है उन्हें देखकर, है ना। तो बच्चों देखते हैं आगे क्या होता है। On his cycle van there is a basket of food and water for the picnic. और रामू चाचा सिर्फ आते ही नहीं हैं, वो अपने साइकिल वैन में क्या लेकर आए हैं? Basket of food and water, यानी कि खाने के लिए कुछ वस्तुएं और पानी जो कि पिकनिक में काम आएंगे। तो रामू चाचा अपने साइकिल वैन में अब basket of food and water लेकर आते हैं पिकनिक के लिए, बच्चों के लिए, ताकि पिकनिक स्पॉट पे वो जाएंगे और मिलकर सारे लोग एंजॉय करेंगे, है ना। तो आगे देखते हैं और क्या है। He says let's go. They say happily yes thank you. Ravi and his friend went to the picnic spot with Ramu Chacha. और वो अपने साइकिल वैन को ट्रिंग ट्रिंग करके आकर कहते हैं लेट्स गो, यानी कि चलो बच्चों हम चलते हैं। और सभी बच्चे उन्हें देखकर खुश हो जाते हैं और इस बार वो नो नहीं कहते हैं, क्या कहते हैं? यस थैंक यू, यानी हाँ धन्यवाद हम चलेंगे। और रवि और उसके दोस्त क्या करते हैं, पिकनिक स्पॉट पे रामू चाचा के साथ पहुंच जाते हैं और वहां जा कर के सारे लोग मिल कर के साथ में खाते पीते और एंजॉय करते हैं। तो बच्चों आपको इस कहानी से क्या मोरल मिला, आपको इस लेसन से क्या सीख मिली, बताइए मुझे। इस लेसन से बच्चों यही सीख मिली कि कभी भी किसी स्ट्रेंजर के साथ या किसी अजनबी के साथ हमें कहीं भी नहीं जाना चाहिए, चाहे वो हमें कितनी भी लालच दे, लेकिन उनकी बातों में नहीं आना चाहिए। आप सोचिए अगर रवि उन स्ट्रेंजर्स के बातों पे आ जाता तो हो सकता था कि उनके साथ कुछ मिस हैपनिंग हो जाता, वो किडनैप हो जाते या उनको लेकर कहीं और वो चला जाता, भटक जाते, कुछ भी हो सकता था ना। तो इसीलिए इस तरह के मिस हैपनिंग से बचने के लिए हमें क्या करना चाहिए, हमें हमेशा अपने जान पहचान के लोगों के साथ ही जाना चाहिए। जैसे रवि भी किसके साथ गया, रामू चाचा के साथ गया और आखिरकार फाइनली वो पिकनिक स्पॉट पे पहुंच गए और साथ में मिलकर क्या किए, एंजॉय किए। मज़ा आया ना स्टोरी? तो अगर स्टोरी पढ़ने में इतना मज़ा आया, इतने अच्छे से आपको समझ में आया स्टोरी, तो आइए बनाते हैं कुछ एक्सरसाइजेस। यहाँ एक पिक्चर है और क्वेश्चन पूछ रहा है व्हाट व्हीकल इज दिस, यानी कि ये कौन सा व्हीकल है, गाड़ी है। तो बच्चों ये कार है क्या या जीप लग रहा है मुझे? नहीं, क्या है ये, जल्दी से बताइए। आइए आंसर देखते हैं कि आपने सही बताया या नहीं। क्या आंसर है इसका?
ये है मोटर बाइक और आपने बिल्कुल सही आंसर बताया है ना बच्चों। इस गाड़ी को यानी इस व्हीकल को हम क्या कहते हैं? इसे हम कहते हैं मोटर बाइक। शॉर्ट में इसे हम बाइक भी कहते हैं। और इसका स्पेलिंग क्या होता है? M O T O R motor B I K E bike, motor bike, है ना। तो बढ़ते हैं दूसरे व्हीकल पे। What vehicle is this? ये कौन सा व्हीकल है? ये तो बस है, है ना? नहीं, बस नहीं है, तो क्या है ये? चलिए आंसर देखते हैं। ये है जीप, यानी आपने जीप को भी पहचान लिया। तो बच्चों ये है जीप। इसे कैसे पढ़ेंगे हम? J double E P, jeep, है ना। आप देख रहे हैं इसके चार पहिए होते हैं बच्चों, है ना। और इसमें एक ड्राइवर होता है जो जीप को चलाता है। और मोटर बाइक में कितने पहिए होते हैं? मोटर बाइक में दो पहिए ही होते हैं, लेकिन जीप में चार पहिए होते हैं। आइए दूसरे व्हीकल को देखते हैं। What vehicle is this? ये कौन सा व्हीकल है? इसके भी चार पहिए होते हैं, दो हेडलाइट होता है, होता है ना, एक ड्राइवर होता है जो इसे चलाता है। तो ये कौन सा व्हीकल है जो कहानी में हमने पढ़ा था और मैंने बताया भी था आपको कि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आगे आपको मिलेंगे। तो जल्दी से बताइए बच्चों, ये कौन सा व्हीकल है? आइए देखते हैं। ये है कार, है ना, बहुत ही इजी और इसका स्पेलिंग भी उतना ही इजी है, सी ए आर कार। तो ये कौन सा व्हीकल हुआ? ये हुआ कार। आइए आगे बढ़ते हैं। What vehicle is this? ये कौन सा व्हीकल है? इसके भी मुझे चार पहिए नज़र आ रहे हैं, लेकिन ये बड़ा सा व्हीकल होता है। इसमें कई सारे सीट्स होते हैं जिसमें कई यात्री पैसेंजर एक साथ बैठकर ट्रेवल कर सकते हैं और इसमें एक ड्राइवर भी होता है। तो बच्चों ये कौन सा व्हीकल है बताइए, इसे आप पहचानते हैं ना? तो जवाब दीजिए, देखते हैं इसका नाम। ये है बस, बी यू एस, बस। ये देखने में तो बड़ा होता है लेकिन नाम इसका बहुत ही छोटा है और बिल्कुल इजी, इसे हम बस कहते हैं, है ना। तो आप देख रहे हैं बस को, ये कितना बड़ा है। तो आइए अगले पिक्चर पे चलते हैं। What vehicle is this? ये कौन सा गाड़ी है बच्चों? इसमें तो मुझे कई सारे चक्के नजर आ रहे हैं, एक बड़ा सा गाड़ी लग रहा है, है ना। तो ये कौन सा गाड़ी है बताइए मुझे। ये है, आइए देखते हैं ये क्या है। ये है ट्रक, है ना बच्चों। तो ट्रक बेसिकली हम कब यूज़ करते हैं? जब हम कुछ गुड्स को या सामान को जब लोड करते हैं एक जगह से दूसरी जगह ले जाने के लिए, जो भारी भरकम सामान होते हैं उसे हम ट्रक से ही ले जाते हैं, क्योंकि इसमें कई सारे चक्के होते हैं और ये बहुत ही मजबूत गाड़ी होता है। तो इसे हम English में कहते हैं truck, T R U C K, truck.
है ना? तो आपने देखा बच्चों कि यहाँ हमने कितने सारे व्हीकल्स के बारे में पढ़े। हमने मोटर बाइक देखा, जीप देखा, कार देखा, बस देखा, ट्रक देखा, है ना? तो बच्चों मैं आपको बता दूं कि इनके अलावे भी कई सारे व्हीकल्स और भी होते हैं। कुछ व्हीकल्स ऐसे होते हैं जो कि पानी में चलते हैं, कुछ व्हीकल्स ऐसे होते हैं जो कि हवा में भी चलते हैं। तो उनके बारे में भी हम धीरे-धीरे आगे जानेंगे, ठीक है? तो आइए चैप्टर में आगे कुछ और एक्सरसाइजेज है उन्हें भी हम बनाते हैं। मैच द फॉलोइंग. अगर आपको अच्छे से समझ में आ गया है तो आइए जल्दी से पिक्चर को उसके सही नाम के सामने पेस्ट कीजिए। यहाँ क्या-क्या है? यहाँ है कार, ट्रक, बस, जीप और मोटर बाइक। तो बच्चों इन नामों के सामने सही पिक्चर को पेस्ट करना है। तो जल्दी से इसे सही सही पेस्ट कीजिए और मुझे बताइए। ये बिल्कुल आसान है ना, इसे तो आप झट से बना लेंगे। तो आइए इसे बनाते हैं, इसके आंसर को देखते हैं। ये आया कार, कार के सामने ट्रक आ गया अपने सही पिक्चर को लेकर अपने नाम के सामने, बस आ गया बस के सामने, जीप आ गया जीप के सामने और मोटर बाइक आ गया मोटर बाइक के सामने। तो आप देख रहे हैं बच्चों कि यहाँ जो भी पिक्चर्स थे वो अपने सही नाम के सामने आकर के पेस्ट हो गए हैं, है ना? तो आपको अब समझ में आ गया ना, अब तो कोई कंफ्यूजन नहीं होगा कि बस किसे कहते हैं, कार किसे कहते हैं, जीप, मोटर बाइक, ये सब चीज़ें किसे कहते हैं। अब जब भी इन्हें आप देखेंगे तो आप झट से इनके नाम पहचान जाएंगे और कहेंगे ना कि वो रहा मोटर बाइक, वो रहा कार, वो रहा ट्रक। तो बच्चों आज आपने इतने सारे व्हीकल्स के बारे में भी जान लिया। तो आइए देखते हैं आगे और क्या कौन-कौन से एक्सरसाइजेज हैं। अब आते हैं कुछ पजल पे। जब आपने व्हीकल को समझ लिया तो इसके कुछ जवाब भी दीजिए, यानी कि आपके लिए कुछ पहेली। It is a vehicle, it moves in water, it rams with coat, it is a dash. यानी कि कह रहा है कि ये एक गाड़ी है, व्हीकल है। It moves in water, लेकिन ये पानी में चलता है। It rams with coat, और ये कोट के साथ रैम होता है। ये कौन सा गाड़ी है, इसे हम क्या कहते हैं? इट इज अ, जल्दी से इस पजल को सॉल्व कीजिए और मुझे आंसर बताइए। आइए आंसर देखते हैं क्या होगा इस पहेली का उत्तर। बोट, यानी कि इट इज अ बोट, यानी नाव, B O A T boat, यानी कि नाव जो कि पानी पे चलता है, है ना बच्चों? बोट कहाँ चलता है? बोट चलता है पानी पर। और ये कोट से भी रैमिंग हो रहा है ना, कोट बोट या बोट कोट, तो इसीलिए उस पजल का सही आंसर था बोट, यानी कि नाव, बी ओ ए टी बोट। आइए दूसरा पजल देखते हैं।
दूसरा पजल है, it is a vehicle, it runs on fuel, it has two wings, it flies in the sky, it is an. यानी कि ये भी एक गाड़ी है, व्हीकल है जो कि ईंधन से चलती है और इसके दो विंग्स होते हैं, यानी दो बड़े-बड़े पंख डायना भी होते हैं और ये आसमान में चलती है, आसमान में ये उड़ान भरती है। यानी कि ये क्या है, जल्दी बताइए। जीप है, मोटर बाइक है, बोट है। बोट तो पानी में चलता है, जीप है, मोटर बाइक वो तो रोड पे, सड़क पे चलता है। तो आखिर ये कौन सा व्हीकल है जो कि आसमान में उड़ता है? बताइए बताइए। आइए इसका आंसर को देखते हैं। एरोप्लेन है ना। ये कहाँ उड़ता है? ये आसमान में उड़ता है। ए फॉर एरोप्लेन, यानी कि A E R O P L A N E, aeroplane, जिसे हम हिंदी में हवाई जहाज कहते हैं। तो है ना बच्चों, ये कहाँ उड़ता है? ये उड़ता है आसमान में। तो यहाँ आपने दो व्हीकल्स के बारे में और जाना, जो कि पानी में भी चलता है बोट, और जो आसमान में उड़ता है यानी एरोप्लेन। तो आज मैंने आपको ढेर सारे व्हीकल्स के बारे में बता दिए। अब जब भी आप इन व्हीकल्स को देखिएगा तो आपको याद आएगा कि इन्हें क्या कहते हैं, है ना बच्चों। तो व्हीकल्स की बात तो हो गई, तो आइए देखते हैं आगे एक्सरसाइजेज में और क्या है। Write about your favourite vehicle, यानी कि आपको अपने बुक में लिखना है अपने मनपसंद व्हीकल के बारे में। तो यहाँ मैंने अपना मनपसंद व्हीकल के बारे में लिखा है जो कि है साइकिल, यानी कि मुझे बाईसाइकिल बहुत पसंद है, है ना। एक और नया व्हीकल मैंने आपको बताया बाईसाइकिल, इसे तो आप रोज़ देखते होंगे और जानते होंगे और कईयों के पास तो ये होगा भी, है ना बच्चों। तो आइए पढ़ते हैं कि मैंने क्या लिखा है। My favourite vehicle is bicycle, यानी मेरा मनपसंद व्हीकल जो है, गाड़ी है, वो क्या है? वो बाईसाइकिल है। इट इज़ इन्वायरमेंट फ्रेंडली, इसका क्या मतलब हुआ? इसका ये मतलब हुआ कि ये जो है वो प्रदूषण फ्री है, यानी प्रदूषण नहीं फैलाती है, इसीलिए बच्चों इसे हम कहते हैं environment friendly. It has two wheels, इसके दो चक्के होते हैं। It got a seat and a handle with two pedals and also a bell. इसके क्या होते हैं? एक सीट होते हैं, एक हैंडल होता है और इसके दो पेडल होते हैं जिसे चला, जिसके, जिसे सीट पर बैठकर जब हम इसे चलाते हैं ना, तो यही पेडल मारकर जब हम मारते हैं तो ये साइकिल धीरे-धीरे आगे बढ़ती है। और कई साइकिल में बेल्स भी होते हैं जिसे बजाने से ट्रिंग ट्रिंग आवाज़ होती है।
Some bicycles have a carrier, और कुछ बाईसाइकिल के करियर भी होते हैं, यानी कि आगे में एक टोकरी लगा रहता है जिस पे हम कुछ सामान भी रख सकते हैं। तो बच्चों ये आपने देखा मेरा फेवरेट व्हीकल जो मैंने बाईसाइकिल के बारे में आपको बताया, एक और नया व्हीकल के बारे में बताया। तो आपका भी अगर कोई फेवरेट व्हीकल है तो उसके बारे में आप मुझे बताइए और उसको नोट करके लाइएगा। जो भी आपको समझ में आएगा अपना फेवरेट व्हीकल के बारे में वो आप लिख कर लाइएगा, ठीक है। आगे देखते हैं और क्या है। Draw a picture of your favourite vehicle and colour it. तो बच्चों यहाँ क्या कह रहा है, कह रहा है कि अपना फेवरेट व्हीकल को आप ड्रॉ कीजिए और उसे सुंदर रंगों से रंगिए। तो बच्चों मैंने यहाँ अपना फेवरेट व्हीकल जो है मेरा बाईसाइकिल, उसे मैंने ड्रॉ तो कर दिया पर कलर मैंने नहीं किया है। तो ये आपका होमवर्क है, यानी कि क्या एक्टिविटी आज मिला है आपको होमवर्क में? आपको मिला है कि आज घर जाके आप अपना फेवरेट व्हीकल के फेवरेट व्हीकल के बारे में लिखिएगा और उसका एक पिक्चर ड्रॉ कीजिएगा और पिक्चर ड्रॉ करने के बाद उसे सुंदर रंगों से रंगिएगा, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ आज अपना बाईसाइकिल बताया आपको, मनपसंद व्हीकल मेरा बाईसाइकिल। तो अगर आपका कुछ और है तो उसे ड्रॉ करके उसे कलर करके आप अगले क्लास में लाइएगा, ठीक है। और जो भी आज लेसन आपने पढ़ा बच्चों उसको क्या करना है, घर जाके डिस्कस करना है अपने ब्रदर और सिस्टर्स के साथ, ठीक है। उनसे भी तो पूछना है ना कि आखिर वो कौन-कौन सा व्हीकल जानते हैं। हो सकता है आपसे कुछ ज़्यादा व्हीकल अगर वो जानते होंगे तो आपको बताएंगे, या उनको नहीं पता होगा तो आप उन्हें बताएंगे। तो बच्चों हर लेसन को हमें डिस्कस ज़रूर करना चाहिए। और जब भी आप कोई व्हीकल देखिएगा रोड पर या पानी में या आसमान में, तो उसका नाम अपने फ्रेंड्स को ज़रूर बताइएगा, जैसा कि मैंने आज इस लेसन में आपको बताया। तो आशा करती हूँ कि आपको व्हीकल्स के बारे में अच्छे से समझ में आ गया होगा। और इस लेसन का जो मोरल था वो तो बिल्कुल नहीं भूले ना आप, क्या कि कभी भी किसी स्ट्रेंजर के साथ हमें कहीं नहीं जाना चाहिए, हमेशा जान पहचान के लोगों के साथ ही कहीं जाना चाहिए। इसे भी बिल्कुल नहीं भूलिएगा, ठीक है बच्चों। तो आशा करती हूँ कि आपको ये पिकनिक चैप्टर बहुत अच्छा लगा होगा। अब जब भी संडे को आपको छुट्टी मिलेगा ना, तो आप अपने पेरेंट्स के साथ भी पिकनिक मनाने ज़रूर जाइए और वहाँ भी इंजॉय कीजिए, ठीक है। और उसके बाद मुझे बताइएगा कि पिकनिक में आपने क्या-क्या किया। तो नेक्स्ट क्लास में फिर मैं आपके सामने होंगी एक नए टॉपिक के साथ, एक नए लेसन के साथ। तब तक बच्चों take care and good bye, thank you.